गर्भावस्ता का आठवा महीना प्रेग्नेंसी का एर्थ मन्त जो की होता है 33 से 36 वीक्स वाला जो यह महीना होता है 33 34 35 और 36 वीक्स जी हां आठवा महीना प्रेग्नेंसी का आईए आज हम इसके बारे में डीटेल में जानेंगे कि इसमें क्या ध्यान रखने की जरूरत है क्य क्या-क्या changes होते हैं आपकी body के अंदर क्या बच्चे के अंदर changes आते हैं और सबसे एक important चीज चो मैंने इस आठवे महीने के बारे में अपने ही पेशेंट से सुनी है बहुत ओपीडी के अंदर मरीज आते हैं और बहुत बोलते हैं की माडम बहुत ध्यान प pendulum के ज्रूत है मैंने सुना है की आठवे महीने के अंदर बच्चा होता है तो वह survive नहीं करता साक्वा महीने का बच्चा देleVideo साथ मे Character में है तो ठीक है या फिर Online मךषा अज़र होता है उब साथमेंद होता है मैंडम वह नहीं रहता है तो सच में अलवो यह बिलकुल भी नहीं जो बिल्कुल इसाथ नहीं होता है कि रत्वunuz कि लिवं में होती है तो उसाट बहतर होती है ज़स महींने के बारे में जिस महीने में और ते ही इंपेशंच हो जाती है यानि वो बस अपनी डू डेक को ही देखती रहती है कि कब दिर आने वाला है कि मेरी delivery होगी और ये मेरा pregnancy वाला काम खतम होगा तो ये जो आठवा महीना होता है इसके अंदर बच्चा जो है वो लगवग 16-18 इंच के बीच में उसकी लेंथ होती है 16-18 इंच के बीच में बच्चे का वजन लगवग करते हैं वही आखरी के महीनों में बच्चा फटफट वैड गेंपर करता है ज्वरी हएं फास्टस वीट गिए निस काफी स्पीड पे जल्दी जल्दी कि रोकंटे किड्नीज और मेच्योर हो चुकी होती हैं दिमाग की भी काफी स्पीड पर ग्रोथ होती है बच्चे के जो नाखोन है जी हां नेल से यह नाखोन वह अपनी नेल बैट को क्रॉस कर जाते हैं और तो कि 8 वे महीने में बच्छा अपनी फाइनल पोडिशन ले लिए यहां कि बच्चा सीधा रहने वाला है या उieur्ट रहने वाला चेंज कर पाए तो यूसुली एर्थ मन्त में आठ में में बच्चा अपनी फाइनल पॉजिशन भी पे आ जाता है बच्चे के मुवमेंट्स मैं लगे थे पहले जतने जादा होते थे अब उतने पूर पूरा का पूरा फील नहीं होते हैं थोड़े कम हो गाए हैं हैं जी हैं ऐसा होता है क्योंकि जो swimming pool है relatively वो कम हो गया और बच्चा बढा हो गया है तो इतना मुव करने की जगे नहीं बलती लेकिन movements थोड़े stronger हो जाते हैं क्योंकि बच्चे के जो organs हैं वो बड़े हो गए है heart pad grow हो गए है तो उनकी जो power है वो बढ़ गई है तो बच्चे के movements कम ज़रूर होते हैं पूरा का पूरा बच्चा अब नहीं घूमेगा आप सिर्फ हाथ मारेगा है पैर मारेगा लेकिन वो movements stronger movements हो जाएगा यहां full move वो अपनी नहीं कर पाएगा उसकी final position में वो पहुंच जाएगा यह आखरी महीना होता है जब आपको traveling allowed होती है जी हां उसके बाद हम travel करना ना के बल हम बल्कि most of the airlines भी इसके बाद आपको travel करने नहीं देती है यानि कि अगर आपको supposedly delivery के लिए माई के अससुराल से कहीं shift होना है तो इसी महीने में आप कर लीजे इसके बाद आपकी traveling allowed नहीं होगी most of the flights भी 30 to 34 weeks तक allow करती है उसके बाद traveling allowed नहीं करती है लेकिन अगर आप flight पे नहीं जा रहे है by road या by train भी जाना चाहरी है तो अभी advisable होता है कि आप 8-5 महीने तक कर लीजे नवे महीने में travel मत कीचिए मा के अंदर क्या क्या changes आते है मा के दिक्कते थोड़ी सी बढ़ती है यानि की कमर दर्द की समस्या बढ़ने लग जाती है जो सूजन आ रही है वो बढ़ने लग जाती है obviously बच्चे का वजन बढ़ रहा है तो जो lumber lord doses यानि जो कमर का जो state है वो इस तरह का हो जाता है कि कमर दर बढ़ती है पैरों में दर्द होने लग जाता है पैरों में सूजन आने लग जाती है breast में pain या breast leak करना ये problem भी कभी कभी आती है महिला का वजन भी definitely बच्चे का वजन बढ़ रहा और साथ में महिला का वजन भी बढ़ता है Braxton है contractions आने लग जाते हैं Braxton है contractions यानि false labor pain यानि की पैट में कुछ समय के लिए दर्द रहता है ऐसा लगता है जैसे period वाले crimes जैसे से आते हैं लेकिन कुछ समय बाद वो चले जाते हैं इसे हम हमारी भाशन में false labor pains या फिर रेक्स्टेन है contractions कहते हैं ये भी आठवे महीने में आने शुरू हो जाते हैं वह समस्या बढ़ सकती है क्योंकि बच्चे का जो है वह बिलकुल नीचे होता है तो इसलिए स्टूल पास करने में भी दिक्कत आने लग जाती है यूरिन लीक होने की वी समस्या कभी-कभी आने लग जाती है बाडी में थोड़ी बहुत इचिंग भी होने लग जाती है पेट के उपर स्पेसिकली जादा होती है परन्तों इचिंग काफी परसिस्टंट रह रही है या जादा हो रही है तो हमें महीला का कभी-कभी लिवर फंक्शन टेस्ट भी कराने की जरूरत आती है कि गॉल ब्लाइड या जो कुली स्टेस्स वगेरा तो नहीं हो रहा है वो देखने के लिए बेबेबं बढ़ता है सांस लेने में भी तकलिफ आने लग जाती है कभी-कभी महीला बोलती है बहुत सफोकेशन हो गया है सांस ही नहीं आ रही है वह इसलिए होता है क्योंकि बेबेबं बढ़ता जाता है जिसके करान की जो लंग्स की स्पेस है वह भी कम होनी शरूर हो जाती है इसलिए सांस लेने में भी इवन महीला को कभी-कभी दिक्कत आने लग जाती है समस्य में कभी से सांस नहीं आरी है, सांस नहीं आरी है, कमर दरदो रही है, की नहीं आरे है, अब जलंदी से इलरी होड़ी ही जा है तो यह चीज जाते हैं महिला के अंदर इस आठवे महीने के अंदर जो में लिए आपके डॉक्टर जिसीस का ध्यानक तेया जो जो टेस्स करते हैं उसमें में ली क्या रहता है दॉक्टर आपकी सोनोग्राफी करके देखते रहते हैं कि बच्चे की ग्रोथ ठीक से हो रही है उसका वजन मॉनिटर किया जाता है बच्चे के चारो तरफ पानी देखा जाता है कि वह ठीक रह रहा है कम तो नहीं हो रहा है बच्चे की तरफ जाता हुआ बलड फ्लो ठीक है या नहीं है यह चीज़ें आपके डॉक्टर डेफिनेटली देखेंगे इस टेंपे यूरिन किया जाता है यूरिन टेस्ट इसलिए किया जाता है कि उसमें अल्ब्यूमिन वगेरा तो नहीं आ रहा है आपकी बीपी मॉनिटरिंग किया जाता है कि आपका बीपी ठीक रह रहा है बीपी तो नहीं बढ़ रहा है बहुत बार जिन महिनों का हीमोगलोबिन थोड़ा कम की साइड में चल रहा होता है तो हमोगलोबिन का टेस्ट भी रिपीट किया जाता है कि आपका हमोगलोबिन ठीक है या कम है अगर बाइचंस जादा कम रह रहा है तो कभी-कभी आइडिन के इंजेक्शन देने की जरूरत आती है इस आट पी महीने में बहुत से लोग अपना वह हॉस्पिटल बैग को पाक करना भी शूरू करते हैं कि कभी भी डिलिवरी के लिए जाना पड़ सकता है एक चीज हमारे हॉस्पिटल में हम लोग हॉस्पिटल बैग नहीं मंगवाते हैं यानि कि पेशिंस को जो हमारे हॉस्पिटल में आ रहे होते हुने किसी भी प्रकार क hospital bag लाने की जरुवत नहीं रहती है क्योंकि हम सबी चीजें hospital से ही directly supply करते हैं, हम मरीज को कहते हैं कि सिर्फ आप और आपकी file ये दो चीजे लेकर आई हैं बाकि हमें और किसी भी प्रकार की चीज की requirement नहीं होती, परन्तु आपको hospital bag prepare करना है या नहीं करना तो आप अपना hospital bag prepare कर लीजिए delivery के लिए कौन-कौन सी चीजों का हमें ध्यान रखना है कि ये symptoms हो या changes हो बाड़ी के अंदर तो हमें hospital जाना है उसका dedicated video वैसे मेरा है कि hospital जाने का समय क्या होता है आप उसे कुछ भी चालू हो जाए तो आपको hospital जाने की जरुवत रहती है hospital जाने का सही समय उस पर मेरा dedicated video है अप उसे देख सकते है अगर आप आठवे महीने में चल रहे हैं तो आठवे महीने के अंदर बहुत जादा exercises over मत कीजिए जितना आप normal कारी उतना ही रखिए कभी-कभी normal delivery को लेके patients काफी enthusiastic हो जाते हो और बहुत ज्यादा exercises बढ़ा देते हैं तो वो नहीं कीजिए क्योंकि हम आठवे महीने में नहीं चाहते के delivery हो, pre-term delivery नहीं होनी चाहिए तो आठवे महीने में diet की जहां तक बात है, diet definitely जो मैंने पहले के महीनों में बताई उसमें कोई खास change नहीं होगा, यानि की definitely आपको healthy diet लेनी है, junk food का प्रयोग कम से कम करना है आप हरी सबजी आप आला कनार से बीट ये सब जादा लीजे, protein का इंटेक जादा लीजे, क्योंकि बच्चे की growth fast speed पे हो रही है, तो आप अंकुरित मूंग है, मोट है, पालक है, ब्रोकोली है, ड्राइ फ्रूट्स है, पनीर है, ये चीज़ें जादा लीजे, liquid का प्रयोग जादा कीजे, पानी, नीबू पानी, नारियल पानी, सूप, जूस, चाज, ताकि बच्चे के चारो तरफ जो पानी है, वो मिंटेंड रहे, आपके डिलिवरी होने में आसानी रहे, अगर किसी कारण वेश आपका सजेरन भी होना है, तो भी liquid जादा लीजे, यह मैं सोचिए, सर्फ डिलिवरी होने वाले लोगों को liquid जादा लेना होता है, क्योंकि बच्चे की प्रपर ग्रोथ के लिए भी वो पानी बहुत इंपॉर्टन रोल प्ले करता है, I hope इस आठ पर महीनी के बारे में, जो कुछ आप जानना चाहते थे, वो मैंने clear कर दिया होगा, फिर भी आपको कोई confusion तो comment box में लिए क्या पूछ रखती है, 9th month की detail definitely channel पे अप्लोड़ेड है, delivery में क्या होता है, sazeran में क्या होता है, दोनों में क्या difference रहता है, इसके बारे में अगर आपको कोई भी details जाननी हो, और अभी ही से आप ये समझना और जानना भी सीखें, कि breast milk के लिए क्या करना चाहिए, तो ये इन चीज़ों के बारे में भी आपके information रहेगी, knowledge रहेगी तो अच्छा रहेगा, इनके बारे में dedicated videos हैं, हमारे जोकी आप देख सकते हैं, फिर भी कोई confusion हो तो comment box में लिखिएगा, चैनल को subscribe कीचे, धन्यवाद,